तो क्या आप भी इस तरह की पात्रता पर्ची डाउनलोड करना चाहते हैं, वो भी केवल अपने मोबाइल फ़ोन पर? जी हाँ, अगर आपका भी जवाब हाँ है तो मैं आ गया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर कि किस तरह से आप परिवार खाद्यान्न सुरक्षा पात्रता पर्ची ई ration card डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी केवल अपने मोबाइल फ़ोन पर घर बैठे। तो आपको इस चीज़ को डाउनलोड करने के लिए मेरे चैनल पर बने रहना होगा, वीडियो को आखिर तक देखना होगा और एक चीज़ और, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो आपको आ जाना है सबसे पहले अपनी मोबाइल स्क्रीन पर और मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर को दोस्तों आप जैसे ही खोलेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर सर्च बार में क्लिक करना है और क्लिक करके आपको लिखना है राशन मित्र ऐप। आप जैसे ही दोस्तों राशन मित्र ऐप लिखेंगे, लिखते ही आपके सामने दोस्तों एम राशन मित्र ऐप नाम का एक एप्लीकेशन आ जाएगा, जिसको आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इसको इंस्टॉल बटन पर क्लिक करेंगे ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और ये जैसे ही इंस्टॉल होगा आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन खुलने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे वाले राइट बटन की तरफ क्लिक करना है और आपको ये सारी चीज़ों को अलाउ कर देना है। जैसे ही आप इन सबको अलाउ कर देंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको इसे फटाफट आगे बढ़ा के और यहाँ फिर से ना दिखाए को क्लिक करके ऐप खोलने पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये करेंगे तो आपकी जानकारी प्राप्त कर ली जाएगी और इसमें आपको थोड़ा सा फ़ोन को समय भी लग सकता है। आपके पास जैसे ही दोस्तों ये इंटरफेस आ जाएगा, आप देख सकते हैं कि परिवार की नवीन खाद्यान्न सुरक्षा पर्ची जानकारी पर क्लिक करना है। आपको इस पर क्लिक करने के बाद अपने आठ अंकों का परिवार समग्र आईडी डालना है। आप मेरी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं कि मैंने आठ अंकों की परिवार समग्र आईडी किस तरह से दिखती है उसको दर्शा भी दिया है। तो आपको ये आईडी को अपने परिवार आईडी पर लिखना है। आपको यहाँ पे क्लिक करके अपनी परिवार आईडी को लिख देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपने आठ अंकों की परिवार आईडी को इसके अंदर डाल दिया है। डालने के बाद दोस्तों मुझे यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक कर दूंगा। मैं जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करूंगा मेरे परिवार की जानकारी आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर खुलकर आ चुकी है और आप इसमें खाद्यान्न पर्ची क्रमांक भी देख सकते हैं, मुखिया का नाम देख सकते हैं, परिवार की समग्र आईडी देख सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों आपकी मूल्य, जो आपकी उचित मूल्य की दुकान है, आप उसको भी देख सकते हैं और परिवार के सदस्यों की जानकारी भी देख सकते हैं। आपको बस ये ऊपर वाले ऑप्शन पोर्टल पर खाद्यान्न सुरक्षा पर्ची देखे पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा रुकना है क्योंकि ये डाउनलोड होता है। हमें ऐसा लगेगा कि ऐप शायद हमारा बंद हो गया है, लेकिन ऐप बंद नहीं होता है। आपको थोड़ा सा सब्र रखना है और ये जो पर्ची है अपने आप डाउनलोड होके आपके फ़ोन के अंदर आ जाएगी।
आप देख सकते हैं कि इसके पास से एक वेबसाइट भी हमारे फ़ोन में खुल गई है। आपको थोड़ा सा इसमें धैर्य रखना होगा जब तक ये पूरी तरह से खुल नहीं जाती। और आप देख सकते हैं दोस्तों, एक एप्लीकेशन, एक P P three three seven five three नाम से एक डॉक्यूमेंट हमारे फ़ोन में डाउनलोड हो गया है। आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि मेरी पात्रता पर्ची जो है वो फ़ोन में डाउनलोड हो चुकी है और बड़ी ही आसानी से मैं किसी भी पास की दुकान से इसका प्रिंट निकलवा के हमेशा परमानेंट अपने पास इसको रख सकता हूँ। तो दोस्तों, कई लोगों के फ़ोन में ये दिक्कत आ सकती है कि उनकी पात्रता पर्ची डाउनलोड नहीं हो रही है और बार-बार डाउनलोड करने पर उन्हें डेटा डाउनलोड बाधित दिखा रहा है, जिसके लिए मैंने एक अलग सेपरेट वीडियो बना के रखा है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है। तो अगर आपकी पात्रता पर्ची ये सब करने के बाद डाउनलोड नहीं होती और आपका ration card एक एक दो हज़ार इक्कीस के पहले का बना हुआ है तो इसके लिए आपको मेरे वो वाले वीडियो पर क्लिक करके देखना होगा। मैंने आई बटन में भी लिंक दे दिया है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। Thank you.